डियर स्टूडेंट्स, आज मैं आपको थर्ड पोएम कीपिंग क्वाइट, जो पैब्लो नेरुदा की पोएम है, वो आज आपको मैं करवाने वाली हूँ। कीपिंग क्वाइट, क्वाइट का मतलब है शांत, कीपिंग रहो, शांत रहो। पैब्लो नेरुदा की बड़ी ही अंडरस्टूड फीलिंग है जो हमें अपने आप को, मानव को खुद को समझने के लिए क्या है, समय देना चाहिए। ये पैब्लो नेरुदा चिली के अंदर क्या है, पैरल कस्बे में पैदा हुआ था। ये हमें क्या है, शांत रहने के लिए कह रहा है। जैसे कि इस पोएम में कवि हमसे क्या कहना चाहता है कि हमें शांत रहकर अपने आत्मनिरीक्षण को पहचानना चाहिए। इसके लिए हमें कोई ज़्यादा समय की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ इतना ही कहना चाहता है, now we will count to twelve, केवल हमें बारह गिनने तक की ही ज़रूरत है। And we will all keep still, हमें इतनी देर तक ही शांत रहना है, केवल बारह गिनते हैं इतने ही समय तक, न कि हमें ज़्यादा समय तक। ज़्यादा समय की ज़रूरत नहीं है, तभी हम अपने आप के अंदर के आत्मनिरीक्षण को पहचान सकते हैं। For once on the face of the earth, इस पृथ्वी के, यानी चेहरे का मतलब क्या है, इस पृथ्वी पर एक बार, let's not speak in any language, कोई भी किसी भाषा में नहीं बोले। Let's stop for one second, एक सेकंड के लिए सभी शांत हो जाएं। And not move our arm so much, ना ही हम क्या है कोई अपने बाजुओं का इतना इस्तेमाल करें, यानी क्या है कोई भी काम करें। इस पैरे में कवि क्या कहना चाहता है कि हमें अपने आत्मनिरीक्षण के लिए ज़्यादा समय की ज़रूरत नहीं है, हमें केवल बारह गिनने तक, यानी जितने तक हम बारह गिनते उतने ही समय की ज़रूरत है। इस धरती पर हमें क्या है, सबको, किसी भी, कोई भी हो, किसी भी भाषा में बात नहीं करनी, एक सेकंड के लिए सबको रुक जाना है। Not move our arm so much, अपने बाजुओं का भी इस्तेमाल नहीं करना है। हाँ, कि अगर हम एक सेकंड के लिए जब सब काम रोक देंगे तो अपने आत्मनिरीक्षण को पहचान पाएंगे। We it would be an exotic moment, exotic moment, exotic का मतलब क्या है, विचित्र, निराला, मोमेंट क्षण, विदाउट रश, बिना भागदौड़ के, विदाउट इंजन, इंजन का मतलब यहाँ मशीनों से है, without engines we would all to be gather, हम सभी इकट्ठा होंगे। इन ए सडन स्ट्रेंजरनेस, एक अचानक अजनबीपन के साथ। यहाँ कवि क्या कहना चाहता है कि जब हम सारे शांत हो जाएंगे, ये हमारे लिए एक बड़ा ही विचित्र क्षण होगा। कोई भागदौड़ नहीं होगी, कोई मशीनों का शोर नहीं होगा, यानी जो अपने अपने काम में लगे हुए थे सब क्या है एक बार रुक जाएंगे, मशीनें रुक जाएंगी, शोर नहीं होगा। We would all to be gather, और हम उस समय क्या है सभी एक जगह इकट्ठा होंगे। इन ए सडन स्ट्रेंजनेस, अचानक आए अजनबीपन के साथ।
अब आगे कहता है fisherman in the cold sea would not harm whales कि यहाँ क्या है, सब अपने काम के स्वार्थ के कारण सभी अपने अपने क्या है, स्वार्थीपन में लगे हुए हैं। यहाँ कहना चाहता है कि ठंडे समुद्र में मछुआरे would not harm whales whale को नुकसान नहीं पहुंचाएँगे। एंड मैन गैदर साल्ट और जो मनुष्य समुद्र में समुद्र के पास नमक इकट्ठा करते हैं would lack look at his hurt hands वो अपने जख्मी हाथों को देखेंगे। यहाँ कहने का मतलब क्या है कि मछुआरे जो वेलों को पकड़ते हैं या उनको नुकसान पहुंचाते हैं मछली पकड़ने के लिए, वो नुकसान नहीं पहुंचाएँगे। और मनुष्य जो क्या है, नमक इकट्ठा करने के लालच में अपने जख्मी हाथों तक को भी नहीं देखता और नमक इकट्ठा करने में लगा रहता है, वो क्या है, अगर हम शांत रहेंगे तो ये क्या है, मनुष्य अपने जख्मी हाथों को देखेगा और नमक इकट्ठे करने का लालच नहीं करेगा। जितना नमक उसने इकट्ठा किया है वो उतने में ही खुश रहेगा। Those who prepare green wars prepare green wars green war का मतलब क्या है यहाँ? नए नए युद्ध, जो लोग नए युद्ध की तैयारी में लगे हुए हैं वार विद गैस गैस से बनाने में लगे हुए हैं वार विद फायर्स आग बनाने में लगे हुए हैं विक्ट्री विद नो सर्वाइवर्स वो केवल क्या है, जीत चाहते हैं नो सर्वाइवर चाहे उसमें कोई जीवित न बचे। Would put on clean clothes clean cloth कहते हैं कि वो साफ कपड़े पहनना चाहेंगे and walk about their brother अपने भाइयों के साथ रहना या घूमना पसंद करेंगे। कहने का मतलब क्या है कि जो नए नए युद्ध की तैयारी में करने में लगे हुए हैं, गैस से, आग से, और वो चाहते हैं कि हमारे युद्ध में विजय हो, चाहे वो कोई भी जीवित न बचे। तो कहता है कि अगर हम शांत रहेंगे और अपना आत्मनिरीक्षण करेंगे तो हम युद्धों से बच सकते हैं। और would on put on clean clothes clean clothes का मतलब क्या है, हमारे कपड़ों पर कोई खून के धब्बों के निशान नहीं होंगे। Walk about their walk about their brother would put on clean clothes वो साफ कपड़े पहनेंगे, उनके कपड़ों पर कोई खून के धब्बे नहीं होंगे। Walk about with their brother और अपने भाइयों के साथ वो घूमने निकलेंगे और साथ में बैठेंगे। Thank you.